उपयोग के लिए किया तो ये विधि साकार नहीं होगी। तो इस बात का खास तौर पर ध्यान रखिएगा, क्योंकि इस विधि का गलत प्रभाव किसी पर भी नहीं पड़ना चाहिए। आपकी सहायता के लिए ही हम यहाँ मौजूद हैं आपको ये विधि बताने के लिए। तो सही तरीके से प्रयोग कीजिए, सही मंशा से इसका प्रयोग कीजिए। तो आइए अब मैं बताती हूँ आपको कि किस तरह आपको ये उपाय करना है, किसी व्यक्ति को किस तरह मात्र एक दिन में आप अपने वश में कर सकते हैं। आपको लेने हैं दो पीपल के पत्ते, जिसमें से एक पत्ते पर आपको उस व्यक्ति का नाम लिखना है जिसे आप वश में करना चाहते हैं। मान लीजिए उस व्यक्ति का, उस किसी महिला को आप वश में करना चाहते हैं तो उनका नाम है राधा। तो हम क्या करेंगे, पत्ते पर पहले उनका नाम लिखेंगे राधा, और चुटकी भर सिंदूर, चुटकी भर जो रोली हमारे पास है, इस रोली की मदद से हमें इस पत्ते पर स्वास्तिक का चिन्ह बनाना है। ये देखिए, हमने ऊपर नाम लिखना है राधा और उसके नीचे स्वास्तिक का चिन्ह बनाना है। यहाँ मैं आपको एक एग्जाम्पल के तौर पे राधा लिख के बता रही हूँ। जिस भी व्यक्ति को आपको वश में करना है उनका नाम इस पत्ते पर लिखना है आपको। उसके बाद जो दूसरा पत्ता आप लेंगे उस पर आपको अपना नाम लिखना है। मान लीजिए आपका नाम है विक्रम, तो दूसरे पत्ते पर आप अपना नाम लिखेंगे विक्रम, और ठीक पहले पत्ते की तरह इस पर भी आपको स्वास्तिक का चिन्ह बनाना है इस तरह। और अब जो जिसको आपको वश में करना है, जिस व्यक्ति को आप अपने वश में करना चाहते हैं, उस व्यक्ति के नाम का पत्ता ऊपर और अपने नाम का पत्ता नीचे, कुछ इस तरह आपको रखना है। इसके बाद इन दोनों पत्तों को आपको एक दूसरे में मोड़ देना है। ये देखिए इस तरह। और इसके बाद जो मंत्र मैं आपको बताने जा रही हूँ, जो चमत्कारी मंत्र मैं आपको बताने जा रही हूँ, उस मंत्र का मात्र 21 बार आपको जाप करना है और 21 बार जाप करने से वो व्यक्ति आपके वश में हो जाएगा सिर्फ और सिर्फ एक दिन में। वो कहीं भी होगा आपको फ़ोन करेगा, आपसे कांटेक्ट करने की कोशिश करेगा, आपसे बात करने के लिए तड़पेगा। तो आइए अब मैं आपको बताती हूँ वो मंत्र क्या है। दोस्तों मैं एक बार आपको ध्यानपूर्वक बता दूं कि उस मंत्र का जो आपको सुनना है वो बहुत ही ध्यानपूर्वक आपको वो मंत्र सुनना है। बहुत ही ध्यान से मंत्र सुनिएगा, क्योंकि अगर मंत्र अगर आपने हल्का सा भी गलत सुना या आपने हल्का सा भी मंत्र का उच्चारण गलत करा तो उस मंत्र का असर नहीं होगा, वो मंत्र आपके लिए बेकार हो जाएगा, जो आपका वशीकरण है या आपके लिए बेकार हो जाएगा। तो आइए मैं आपको बताती हूँ कि मंत्र का जाप किस प्रकार करना है। इस पीपल के पत्ते को अपने हाथ में लेकर, और मंत्र है ओम भगवते वासुदेवाय नमः राधा वश्यम करु करु स्वाहा।
ओम भगवते वासुदेवाय नमः राधा वश्यम करु करु स्वाहा। जी हाँ, इस मंत्र का आपको 21 बार जाप करना है और इन पीपल के पत्तों को बहते हुए पानी में प्रवाह कर देना है। जी हाँ, जैसे ही आप इन पीपल के पत्तों को बहते हुए पानी में प्रवाह करेंगे, उसके मात्र एक दिन बाद वो व्यक्ति आपके वश में हो जाएगा। वो व्यक्ति आपसे बात करने के लिए उसी तरह तड़पेगा जिस तरह आप तड़पते हैं। तो इस बात का ध्यान रखें। और दर्शकों, एक और ज़रूरी बात मैं आपको बता दूं कि इस ये जो तरीका, ये जो टोटका मैंने आपको बताया है, इसका प्रयोग आप सिर्फ और सिर्फ सोमवार के दिन कीजिएगा, क्योंकि इसका जो अच्छा फल है, जो फल आपको मिलना चाहिए, जिसकी आप उपेक्षा करते हैं कि जो ये फल हमें इसका मिले, जो वशीकरण हम कर रहे हैं, इसका जो सही फल हमें मिले, वो सोमवार के दिन आपको मिलेगा। तो इस बात का ध्यान रखें कि आपको इसका जो प्रयोग करना है वो सिर्फ और सिर्फ सोमवार के दिन करना है। मंत्र का उच्चारण उसी तरीके से कीजिएगा जिस तरीके से मैंने आपको बताया है, उसी तरीके से आप इस मंत्र का उच्चारण कीजिएगा। विधि को उसी तरह से पूर्ण कीजिएगा जिस तरह से मैंने आपको बताया है। अगर विधि में आपने गलती करी, कहीं भी आप अटके, तो ये वशीकरण काम नहीं करेगा। इस वशीकरण को करने का आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा। और दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि आपको किसी भी प्रकार की कोई समस्या है, कोई दिक्कत है, तो आप हमारे गुरुजी को दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं, उनसे बात कर सकते हैं, अपनी समस्या का समाधान कर सकते हैं। तो दिए गए नंबर पर कॉल कीजिए, गुरुजी से बात कीजिए, अपनी समस्या का समाधान कीजिए। जय माता दी।